अगर दोस्तों कैसे हो आप लोग आई हूप कि आप सभी लोग बढ़ी आउंगे दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपने Moto G31 Mobile में Face Lock को Set कर सकते हो अगर दोस्तों आपको नहीं पता है किस तरीके से Face Lock को लगाते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए इससे कि आपको पता चल जाएगा तो चलिए भीना Time Stick की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है अपने Mobile की जो Setting होती है उसको Open कर लेना है Setting को Open करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से दिख जाएगा आप यहाँ पर आपको नीचे जाना है और नीचे जाने पर आपको एक Option मिल जागा है यहाँ पर Security का तो Security वाले Option पर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर security पर click करने के बाद देखिए कि आपसे आपको मिलना है face unlock का तो आपको क्या करना है यहाँ पर face unlock पर click कर लेना है उसके बाद आपको अपना pattern डाल देना है जो भी आपने pattern मला रखा है और उसके बाद यहाँ पर setup लिखा हुआ है तो आपको setup पर click कर लेना है अब यहाँ पर फिर से next कर देना है और यहाँ से आप यह बोला है कि आपने face को सामने लाईए तो जोलिए मैं यहाँ पर face को सामने लाता हूँ दोस्तों यहाँ पर मैंने face को सामने ला चुका हूँ और यह देखिए add भी हो चुका है तो यहाँ पर आपको next कर देना है और जिसे next करोगे तो यहाँ पर done का आप से ना चुका है अभी यहाँ पर done कर दिया अब दोस्तों आपका face lock जो है वो set हो चुका है शुका है